तुम्हारी अपनी बेटी थी सगी बेटी थी क्या उमर थी उसकी थेड़ साल की एक मासूम ननी कली को एक सगा बाप काट रहा है उसके टुकड़े कर रहा है किस तरह तुमने इसको मारब बिचारी को कि अधाता तुम सबसाथ वजे उठा था मैंने सबसाथ वजे नाश्ते पे उठा नाश्ते में गन्याइब पहले शुरी पाली जे में जी तुरी राटे भी जे में राके चौंग में चला गया था जी जोग में जैसे वेखा सिस्टर बार गई वी ए वालदा सुती भी थी फो कि उसको मैं में दवाई देखे ना स्वा दिया था लिंडर की दो दिये ती मैडिसन खाती थी वो ऐसे भी खुग एना जी समच वेखा सिस्टर बार गई जी सिस्टर बार आग जस्तिमा पैरांदे नाल चाल गे स्पीटा नाल गया कार जी वाल्दां को हलाया नहीं हिल एग जी जैसे वेखा मैंने बेटी जो चुका बच्ची खाने में लेकर जागे ना कमल समेथ छोड़ी फेया दी इसको जी कहां पर पहरे तुम्हें उसकी चुरी विए दर मागे उस पर एक लम्हे के लिए तुम्हें नहीं आया कि मासूम उस नन्नी कली का उस बच्ची का क्या कशूर था? वो कि उसकी माह कही थी वो तुम्हारी नहीं है तुम्हारी नहीं है बेटी शर्म आने चाहिए तुम्हें ये बात करते हुए सर जी उसकी मगनी पहले भी दास्याल प्से किसे और के सार ही है फिर उसने घर के साथ ना लाड़के मेरे साथ की अभ़ adversary उस में उस नन्नी बच्ची का क्या कसूर था हमारा एक ही सवाल है उस नन्नी बच्ची का क्या कसूर था तुम्हारे अस वक्त हाथ नहीं काम पे, तुम खुद कहते हो, तुम कहते हो मैं उसको थगा बाप लूँ, मानते हैं अससीज को, तो तुम्हारे हाथ कैसे चल गए, यह तो किसी जानवर के बच्चे को भी कोई इस तरह नहीं मारता, फिर, क्या हो गए थे तुम्हारे दमाग कली का क्या कशूर था उस बच्ची का सवेरा नाम था उसका उस सिवारा सवेरा रानी का क्या कशूर था कितना तडपी होगी वो एक लम्हे के लिए तुम्हें ख्याल नहीं आया किया हमारे घर में मसीबत आए है वीय वे क्यों नहीं जारी कौन सी मजीबत बच्ची मसीबत थी कभी आग लग जाती थी, कभी कोई निक्सान हो जाता है कभी कुछ हो जाता था शर्म आनी चाहिए ऐसे बाते करते हुए इन लोगों को आज किस दौर में कभी आग लग जाती थी, कभी कुछ हो जाता था, कभी कुछ हो जाता था हमेरे घर पे मसीबत आई हुई थी एक नन्नी बच्ची घर में रहमत को ये लोग मसीबत और नहुसत समझते थे जिसको इस शक्स ने अपने हाथों से ही बेरहमी से काट डाला अपने आपको नहुसत क्यों नहीं समझते तुम अपने आपको तुम मसीबत क्यों नहीं समझते तुम्हारे में गलती है ना, तुम अपना घर नहीं संबाल सके केदर से संबाल, ये च्छागार तुमने तुमने हमारा एक ही सवाल है पूरे पाकिस्तान लर्ज उठाई ये कहानी सुनके या ये ये केस देखकर ये तो पुलिस की बरवक्त कारवाई है जोनों ने ये केस साड़ोड कर लिया कि आप लोगों ने उस बच्ची को मसीबत और नहुसत समझ के गले पे छुरी पेर दी इतने जालमाना तरीके से मार डाला उसके हाथ भी कटे हुए थे उसको क्यूं कारते रहे हो बेगम को मनाने के लिए जी बगर नहीं वो मानी जहालत की इंतहा देखें बेगम तुम्हारी नहीं मान रही बच्ची को बकॉल तुम्हारे वो अक्षैप्ट नहीं कर रही कभी तुम लोग कहते हो जादू टोना जाली आमल ले ये कर दिया जिन आगए ये कर गया घर में आग लगी हुई थी कि मुसिबत थी उसमें उस नन्य बच्ची का क्या क सूर्टा तुमाद परस्ती की बी इंतहा है, बच्ची के जब हाथ कटे थे ते तो क्या कहते था ये जादू की वोज ents Papa He वालदा कर रही है काम बच्ची की तो मैं फिर बाहर पीरों फिकीरों की तरह लग गया लेकिन जब आखर में जादू वाली साइड पे क्यों गये तुमको ये पता हुआ जादू टौने वाली साइड पे क्यों गये घर में खुद बा-खुद आग लगी थी इसलिए गये तो जादू टौने से क्या फाइदा हुआ तुम लोग उसका तोड आपको क्या मिला कि उस तोड वे ही कर दिया उसे तोड कि उस बच्ची को ही काट डाला किया साइड तुम में अच्छा इसका हाल निकाला और तोड निकाला उस जादू तोने का उस बच्ची की बच्ची की ब तुम निकले हो तुम घर से गर्दन पूरी कार्ट डुन दिसकी अब इसको जल्म की इंतहा कहेंगे तुम्हें एक लमहे के लिए एसास नहीं हुआ कि मैं इतना जल्म कार हूँ एक जानदार पर चुले इंसान, बेटी चुले बाद की बात है इतना जर्म कर दियो तुमने उस मासूम बच्ची पर कौन उन्हार गया है? रही जिननात की बज़ार से तो फिर तुमने ये ड्रामा क्यू बनाया? तुम इतने शरीफ हो, तो तुमने ये ड्रामा क्यू बनाया? सर जी हमें तो यही पता जाल रहा था कि पहले भी जो मसला हुआ जिनाद की वायस हुआ है जिनाद का मसला हतम करते करते मुसिबत दूर करते करते उस डेट साल की मासूम बच्ची को या घर की नहुसर दूर करते करते उसको कटवा दिया तुम लोगों ने इसकी वज़ा से मसला बन रहा है हम तो यहीं समर्द बाग रहा था क्या मिल गया तुम्हें बताओ खुशी मिल इन खुशी मिल इन तो फिर ना करते हैं अशा अब तुम इतने क्यों मजलूम और मस्लूम क्या तक्रीफ हो रही है, दुख हो रहा है अफसोस हो रहे? क्या अफसोसुरा है अभी इतना कुछ करना है कि बाबा जूँदसुला नियोए अमारी सुसारठज़े शर्म की इंतहा है दूब मरने का मकाम है इस शक्स के लिए इसको ये अफसोस नहीं है कि मैंने अपने हाथों से अपनी बेटी की गर्दन ही काट डाली उसको ये अफसोस है कि जी मेरी सुला नहीं हुई तुम्हें तो ढूब बरना चाहिए तुम्हें तो इदर खड़े कैसे हो तुम अभी भी तुम्हें अपने बेटी आदनी आ रही तुम्हें सुला नजर आ रही है किसे सुला करनी थी तुम्हें सुला किसे करनी थी बेगम से सुला करने के लिए तुम अपनी बेटी को काट रहे हो कह रही है मेने ये डही नहीं नहीं है मैंने किसे हो सकता वो वो कहil रही मनगोग में बेगम कि कहने पर अपनी बेटी बचारी जिसका कुसूर नई जाए क काट ढ़े है उसके कि उलता है। जैसे बावसित काटे वियों बेटे है वो जाए आए लिए गम्हर काग ऑगे म४ कि फर्चाना कथा थी तुम्हें तुम्हेंका थी तुम्हारी पर्थ प्रिदें यह कॉन सा में वक्षी वोली एजी तुम्हें कॉन साम है कि बच्चीम मर गहा है यह लॉगले मुझके उह क्यों हमट दिस दुम्हारी आठाती देचे वो झूम्ने ने ने उनारा एद गोर॥ वही कहा है रहो है रहूंě वही मेणा प्रूНा ये बनाना थे me सोच करिए यही सोच रहा है कि मेरी सुला हो जाए क्या चाहते हो बेटी को तुमने कदल गर दिया अब तुम क्या चाहते हो महाथी चाहते हो किस से तुमें रहमायत अपनी बेटी पे घरदन काटते हुए नहीं जी अल्ला की जो रहमत है उसको तुम अपने हाथों से काट रहे हो बेटिया तो रहमत होती है और उसमे भी एक मासूम नन्नी परी किस मुह से माफी के तलबगार हो तू तुमारी गर्दन वैसे काटी जाए जिस तुम ने काटी थी बीच कुराहे में तुमें, काटा जाए वैसे काटा जाए के ना काटा जाए बताओ गर्दन कटवानी है वैसे के नहीं कटवानी हाँ नहीं नहीं अपने लिए नहीं